दोस्तों आप सबीक एक नए वीडियो में फिर से स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं आज के कॉपिक है हुंड़ई i20 एंड टाटा अल्ट्रोज एंड मारूति ब्लेन हो तो चलिए शुरू करते हैं तो हुंड़ई i20 का देखा जा है तो आपका 1.2L of fuel capacity मिलेगा आपको एंड इंजिन आपको 1197L, 1197cc का मिलेगा और ब्रेक होर्स पावर की बात किया जा है पावर की बात किया जा है तो एक आसी पॉइंट शोरी एक आसी बीच्प का होर्स पावर मिलेगा और टॉर्क की बात किया जा है और बेच्पी का full-pum होता है ब्रेक होर्स पावर एंड एन-म का full-pum होता है नॉटिकल माईल तो यह टॉर्क निकालेगा आपको 114 का i20 होंडाई का और मैलेज की बात किया है तो 20 km पर आवर पर लिटर यह मैलेज देगा जहां तक के देखा जाए इसका टॉप स्पीड की बात किया जाए तो 154 किलोमेटर पर आवर का टॉप स्पीड निगा लेगा इसका वजन की बात किया जाए 1079 केजी का है अब देखते हैं अल्ट्रोज का अल्ट्रोज है आपका 1.2 लिटर फ्यूल कैपसिटी जो मिलेगा आपको आपका एक सोरूम प्राइज सॉरी होंडाई का एक सोरूम प्राइज नहीं बताया थे होंडाई का आपको एक सोरूम प्राइज जो की बेस्ट मोडल मिलेगा 6,85,000 से लेके इसका टॉप मोडल मिलेगा आपको 9,95,000 तक मिल जाएगा अब अल्ट्रोज के बाद टाटा अल्ट्रोज की बाद किया जाए तो एक सोरूम प्राइज आपको बेस्ट जो मोडल मिलेगा आपको पांच लाक असी हजार से लेके 9,36,000 तक आपको टॉप मोडल मिल जाएगा जहां ते कि इसका बाद किया जाए एंजन का इसका इंजन है और चोरा सी इसका पावर दे रखा है बीएच्पी दे रखा है और नॉटिकल माईल जो है आपको 113 दे रखा है मैलाई की बाद किया जाए तो मैलाईश कम है हूंडाई से 19 km per litre और top speed की बात किया है तो 162 km per hour का top speed है जहांते कि Hyundai से ज़्यादा है वजन की बात किया है तो वजन भीकव में इसका Hyundai का ज़्यादा है 1036 kg का इसका वजन है अब देखते हैं Blaino का यह एक सोरम प्राइज आपको पड़ेगा जो की best model आपको मिलेगा 5,99,000 इसका top model जो मिलेगा 9,30,000 का इसका top model मिलेगा जहां तक इसका engine की बात किया है तो 1197 CC का इसका engine मिलेगा 81 BHP का मिलेगा almost दोनों का same ही है Tata Maruti Blaino vs Maruti और Hyundai दोनों का same ही है torque की बात किया है तो torque होंड़ाई ज्यादा निकाल दिया है बसरती यह कम निकाल पाया Blaino 113 torque निकाल रहा है मतलब 113 Nm निकाल रहा है mileage की बात किया है तो mileage बढ़ा दिया है इसका और यह top speed आपको दोनों से ज्यादा है आपको 169 km per hour का top speed पकड़ता है और वजन के बात किया है तो वजन कम है इसका 865 kg का वजन है तो thank you so much watching this video आपको यह वडियो कैसा लगा comment section में जरूर बताए अगर वडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप चैनल को जरूर सब्क्राइब करें तो thank you so much watching this video आपको आपको एजन हो